बर्थे स्पेशल हिंदी फिल्म इंडिस्ट्री की जुबली करल थी आशा पारेक, पचासी से भी ज्यादा फिल्मों किया अभिनाय। गुंज उटी शेहनाई। बर्थे साफी प्रभावित हुए और उन्हें अपनी फिल्म बापत बेटी में काम करने का प्रस्ताव दिया। वर्ष 1954 में प्रदर्शित यह फिल्म टिकट खिड़की पर असपल साबित हुई। वर्ष 1958 में आशा पारेक ने अभिनेत्री बनने के लिए फिल्म इंडिस्ट्री का रूप किया लेकिन निर्माता निर्देशक विजभट ने आशा पारेक को अपनी फिल्म गुंज उटी शेहनाई में काम देने से इंकार कर दिया। हाला कि इसके ठीक अगले दिन उनकी मुलाकात निर्माता निर्देशक नासिर हुसेन से हुई जुन्होंने उनकी प्रतिभा को पहचान कर अपनी फिल्म दिल देके देखो में काम करने का प्रस्ताव दिया। वर्ष 1969 में प्रदरशित इस फिल्म की कामयाबी के बाद आशा पारेक फिल्म इंडिस्ट्री में अपनी पहचान बनाने में कुछ हद तक कामयाब हो गई। वर्ष 1960 में आशा पारिक को एक बार फिर से निर्माता निर्देशक नासिर हुसेन की फिल्म जब प्यार किसी से होता है में काम करने का अवसर मिला फिल्म की सफलता ने आशा पारिक को स्टार के रूप में स्थाफित कर दिया इन फिल्मों की सफलता के बाद आशा पारेक निर्माता निर्देशक नासिर हुसेन की प्रिय अभिनेत्री बन गई और उन्होंने उन्हें अपनी कई फिल्मों में काम करने का अवसर दिया। इन में फिर वही दिल लाया हूँ। तीसरी मनजिल बहारो के सपने, प्यार का मौसम और कारवान जैसी सुपर हिट फिल्म में शामिल है। वर्ष 1966 में प्रदर्शित फिल्म तीसरी मनजिल आशा पारे के सिने क्यारियर की बड़ी सुपर हिट फिल्म साबित हुई इस फिल्म के बाद आशा पारे के क्यारियर में ऐसा सुनहरा दौर भी आया जब उनकी हर फिल्म दौट सिल्वर जुबली मनाने लगी यह सिलसिला बे समय तक चलता रहा इन फिल्मों की काम्याबी को देखते हुए वेह फिल्म इंडिस्ट्री में दौट जुबली करल के नाम से प्रसिद्ध हो गई वर्ष 1970 में प्रदर्शित फिल्म कटी पतंग आशा पारे की एक और सुपर हिट फिल्म साबित हुई शक्ती सामंत के नि देखतनिये फिल्में हैं डौट हम हिंदुस्तानी, घूंगट, घराना, भरोसा, जिद्धी, मेरे सनम, लविन टोकियो, दो बदन, आए दिन बहार के, उपकार, शिकार, कयादान, साजन, चिराग, आन मिलो सजना, मेरा गाव, मेरा देश, कारवा, बिन फेरे हम तेरे, सौ दिन सासके, बुलंदी, कालिया, बनवारा, अंदोलन आदी